2019 के लोकसभा चुनाव को नज़र में रखते हुए तमाम पार्टी के लीडरान अपने अपने अंदाज में अपने अपने प्रचार में लगे हैं। भिवंडी शहर के रिक्शा यूनियन के कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं। सुनील चौहान जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो ये रिक्शा यूनियन को, जो कांग्रेस पार्टी को अपना समर्थन देने जाते हैं। तो समर्थन देने का मकसद क्या है, ये अपना काम किस तरीके से अंजाम दे सकते हैं, इनसे हम जानना चाहेंगे। Satya Aaj Tak में आपका स्वागत है।
देखिए, 2014 में जिस ढंग से बीजेपी सरकार ने सत्ता में आने के लिए जो जो वादे किए थे, उन वादों का एक भी वादा आज तक उन्होंने पूरा नहीं किया। प्लस हम रिक्शा वाले को, वालों का जो इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस को बढ़ा दिया। हम नोटबंदी में हमारे धंधे की वाट लगा दी है। ऐसे हमारे ऊपर भी उनका बहुत सारा परिणाम पड़ा है। उसके साथ साथ पूरे देश में जो फिरका परस्ती का उनका जो राजनीति है, दूसरा पूंजीपतियों को साथ देने का जो राजनीति है, उससे देश खतरे में ऐसा लग रहा है। उसके साथ साथ रिक्शा वाले समझते नहीं, ऐसा नहीं है। नोटबंदी करके इस देश का सबसे बड़ा घोटाला इस बीजेपी के राज में हुआ है। उसके साथ साथ उसके साथ साथ इस देश की जो स्वायत्त संगठनाएँ थी, जैसे आरबीआई है, चीफ जुडिशरी है, एसबीआई है, सीबीआई है, ऐसी।
इस वक्त इस वक्त का ख़ास मुद्दा ये है कि कांग्रेस पार्टी को समर्थन देने का आप लोगों का क्या मकसद है, क्योंकि भिवंडी शहर में कांग्रेस के सैंतालीस नगर सेवक हैं, इन्हीं के महापौर हैं, लेकिन उसके बावजूद भी शहर का विकास क्या है जनता बहुत बेहतर जानती है। तो चुनाव में आप लोगों का मकसद क्या है, उसमें आप लोग क्या काम कर सकते हैं और दे सकते हैं अंजाम, ये मकसद है।
देखिए, हम लोग ने रिक्शा वालों के ताल्लुक से इसलिए सपोर्ट किया है कि आज तक हमको कभी भी हमने देखा इस पाँच साल में रिक्शा वालों की किसी ने सुध नहीं ली। ये सबसे ज़्यादा परमिट छोड़े गए, उसके वजह से हमारे धंधा जो पहले हज़ार रुपया आठ सौ रुपया होता था, आज वो चार सौ पाँच सौ पे आया। और परमिट ज़्यादा होने के वजह से रास्ते पे रिक्शा ज़्यादा आई, रिक्शा ज़्यादा आई और उसके हिसाब से स्टैंड नहीं दिए गए। इस वजह से हमने बार बार मांग की है सरकार से, लेकिन सरकार के कान में रुचि नहीं रहेंगी।
कहीं कहीं इसमें ये तो देखने में नहीं, नहीं मिल रहा है कि जो लोकसभा चुनाव है तो उसमें कांग्रेस के जो लोग हैं और इनके जो उम्मीदवार हैं वो आप लोगों को कुछ वादे किए हों कि हमारा समर्थन कीजिए तो जीतने के बाद हम ये काम करेंगे, तो उस दबाव के चक्कर में आप लोग कर रहे हैं या फिर रियल में कांग्रेस के विकास पे आप समर्थन कर रहे हैं?
हमने वही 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 देखिए, कांग्रेस का विकास ये नहीं हम लोग कह करें, लेकिन कांग्रेस के जो उम्मीदवार है और उनके जो अध्यक्ष हैं,
तो कांग्रेस का विकास नहीं है तो फिर समर्थन क्यों आप लोग का?
हाँ, कांग्रेस का विकास नहीं है ये देश नहीं कह सकता है, क्योंकि साठ साठ साल में
अच्छा, तो आप तो आप अभी क्या कर रहे हैं? आप जो समर्थन दिए इसमें आपका खास मकसद क्या है?
हमारा ये मकसद है कि ये जो बीजेपी सरकार ने पाँच साल में जिस ढंग से सरकार चलाई है वो इस देश के फ़ायदे में नहीं है, और वो दूसरा परिवर्तन होना चाहिए और एक धर्मनिरपेक्ष सरकार आनी चाहिए। ये हम रिक्शा वालों की अपेक्षा है। उसके साथ साथ भिवंडी में हमारे भी कुछ मसले हैं, जैसे कि ऑनलाइन सीएनजी का लाइन होना चाहिए भिवंडी में, यहाँ पे आरटीओ का एक ऑफिस होना चाहिए भिवंडी में, पासिंग जो करने के लिए हमें जो मुंबई कल्याण जाना पड़ता है वो भिवंडी में पहले जैसे पासिंग होती थी वो यहाँ पे होनी चाहिए। ये सब मांगे हमने उनके पास रखी है और उन्होंने बोला है कि हम लोग आपके साथ इस मामले में कंधे से कंधा मिला के रहेंगे और ये मामले हम लोग हल कराने की कोशिश करेंगे। आज तक हमने गई बार देखो तीन दिन चार दिन हमने रिक्शा हड़ताल की थी इन्हीं मुद्दों के लिए, लेकिन कोई सरकार का नुमाइंदा हमारे पास नहीं आया, नहीं किसी ने सुध ली। हमको कलेक्टर ने, दूसरे दूसरे लोगों ने।
तो उस उस दरमियान में कांग्रेस पार्टी मतलब आपका कुछ साथ दी थी?
उस दरमियान हमको फ़ोन आया था कि आपको कुछ सपोर्ट चाहिए तो हम लोग आपके साथ हैं। लेकिन दोस्तों हम लोग ये चाहते थे कि हम हमारे साथ सभी के सभी पार्टियों के लोग हैं, इसलिए उसमें कोई राजनीति ना हो हमारी रिक्शा यूनियन में, इसलिए हम लोग उसमें उनको इन्वॉल्व नहीं करके लिए थे और वो लड़ाई हमने रिक्शा वालों ने खुद ने लड़ी थी।
वो
लेकिन ये ये जो लोकसभा का इलेक्शन है तो इस देश का लोकतंत्र है, लोकतंत्र में हमारा अधिकार है कि हम लोग एक धर्मनिरपेक्ष सरकार चुने जो लोगों को आपस में ना बांटे, ये भी हमारा अधिकार है। इसलिए हमने सब रिक्शा वालों ने तय किया है कि इस बार कांग्रेस को सपोर्ट करेंगे।
तो कहाँ कहाँ की यूनिट आपके साथ रहेगी कांग्रेस के साथ और कितने लोग इसमें शामिल रहेंगे, कितने रिक्शे वाले रहेंगे और इसमें जो उनतीस तारीख को मतदान है तो उसमें मतलब किस तरीके से आप लोग का वो लोग के साथ साथ रहेगा?
देखिए, यहाँ से हम लोग अंजूर फाटा से लेके यहाँ पे चाविंद्रा तक, हमारे जो सावंदा गोरसई तक जितनी यूनियन है <coughs> वो सब के सब हमारे साथ में है। और हम अभी प्लानिंग कर रहे हैं कि इलेक्शन में ये प्रचार किस ढंग से किया जाए। हमने सबको बोला है कि आप जब पूरा दिन धंधा करते हैं तो आपके ज़ुबान पे ये आना चाहिए कि कांग्रेस पार्टी का जो उम्मीदवार है उसको जिताना है, उसके लिए वोट करना है। ये प्रचार करने का एक माध्यम हमने उस सबको बोला है। उसके साथ साथ हम लोग 29 तारीख को जब इलेक्शन का दिन होगा उस दिन घर घर से फ्री में हम लोग ये मतदार को उठाएंगे और पोलिंग बूथ तक लेके जाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बीजेपी को हराने की कोशिश करेंगे, ऐसा हमने तय।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। रिक्शा यूनियन के लोगों का ख़ास मकसद ये है कि 2019 के लोकसभा चुनाव को नज़र में रखने के बावजूद रिक्शा वालों की जो समस्याएं हैं उस पर एक लोग की उम्मीद है कि टावरे जी के जीतने के बाद इनकी जो समस्याएं हैं उसको हल किया जाएगा। यही ख़ास मकसद है समर्थन देने का। यहाँ खबरों का सिलसिला कभी थमता नहीं, आप देखते रहिए Satya Aaj Tak भिवंडी।